नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। और आज मैं किचन में बनाने जा रही हूँ सूजी और बेसन की बर्फ़ी, जो वो खाने में बेहद टेस्टी लगती है और बनाना भी बिल्कुल सिंपल है। और बाहर मार्केट की बजाय घर पर बनाकर आप मिलावट फ्री चीज़ें खा सकते हैं। तो आज मैं घर पर ही बना रही हूँ सूजी और बेसन की बर्फ़ी। इससे पहले कि हम बनाना शुरू करें तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना फीडबैक देते रहिए। आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सूजी और बेसन की बर्फ़ी खाने में बेहद टेस्टी लगती है और इसमें कोई मिलावट भी नहीं होती है। तो आज इसे हम घर पर बनाने की तैयारी कर रहे हैं। घर पर ये शुद्ध चीज़ों से ही बनाएँगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सूजी और बेसन की बर्फ़ी। इसके लिए मैंने सबसे पहले एक बर्तन को गैस पे चढ़ा लिया है और एक कटोरी ले लिए घी। हम घर पर बना रहे हैं तो इसे शुद्ध देसी घी में घी में ही बनाएँगे। तो एक कटोरी का मेज़रमेंट लिया है और इसी मेज़रमेंट से मैंने एक कटोरी ले ली सूजी। जब घी हमारा गर्म हो जाए तो मीडियम फ्लेम कर कर धीरे धीरे करके सूजी को हम भूनेंगे। सूजी को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये थोड़ा ब्राउन कलर हो जाए, तब तक भूनेंगे। तो बिल्कुल भूनना नहीं है, थोड़ा सा इतना भूनेंगे कि थोड़ा सा इसमें कच्चापन हट जाए इस तरीके से। और फिर उसके बाद एक कटोरी का मेज़रमेंट हमने सूजी लिया था तो उसी मेज़रमेंट से हम इसमें एक कटोरी ही बेसन लेंगे और वो भी इसमें डालकर धीरे धीरे भूनेंगे। तो बेसन को भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता, इसलिए गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम कर देना है, क्योंकि ज़्यादा तेज़ गैस रहेगी तो हमारा बेसन जल जाएगा, इसलिए गैस की फ्लेम को बिल्कुल कम करना है और उसी इसे धीरे धीरे पकाना है। तो धीरे धीरे करके हमारा बेसन भी पक जाएगा और जो थोड़ी सी कसर सूजी में रह गई थी पकने में तो वो भी पक जाएगी। सूजी और बेसन की बर्फ़ी बनाना बहुत आसान है तो इसे बाज़ार से लेने की बजाय घर पे बनाइए, बेहद टेस्टी बनती है। और धीरे धीरे करके हमने ये बेसन और सूजी को भून लिया है, ये देखिए धीरे धीरे करके हमारी सूजी और बेसन दोनों भुन गए हैं। अब एक काम करना है, जब दोनों चीज़ें भुन गई हैं तो सूजी हमारी दरदरी होती है तो उसमें थोड़ा सा सॉफ्टपन लाने के लिए क्या करेंगे कि या तो आप थोड़ा सा दूध ले लीजिए या फिर थोड़ा सा ले लीजिए पानी। तो मैंने आधे कप के हिसाब से दूध लिया है, इसे थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालूँगी तो और लगातार चलाते रहेंगे। इस तरीके से क्या होगा कि हमारी जो सूजी सॉफ्ट हो जाएगी और इसे धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा करके डालना है। तो मैंने आधे कप का मेजरमेंट लिया है तो उसको धीरे धीरे करके इसमें डालेंगे तो हमारी सूजी सॉफ्ट हो जाएगी। इस तरीके से देखिए, और फिर हमारी सूजी और बेसन दोनों ही पक गए हैं। अब क्या करना है कि इसे थोड़ी देर के लिए साइड में रख लेते हैं, जिससे ये होगा कि ये थोड़ी ठंडी भी हो जाएगी। और अब कर लेते हैं चाशनी बनाने की तैयारी। तो मैंने एक कटोरी सूजी लिया था और एक कटोरी ही बेसन लिया था। तो उसी मेज़रमेंट से इसमें दो कटोरी हमें चीनी डालनी है और एक कटोरी डालनी है पानी और गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और धीरे धीरे करके इसको एक एक तार की चाशनी बनानी है इसमें। तो इसे धीरे धीरे करके लगातार चलाते हुए रहना है और धीरे धीरे करके हमारी चीनी पिघल जाएगी और ये पक जाएगी और फिर एक तार की चाशनी के रूप में बदल जाएगी। तो हम इसे देख लेते हैं और फिर अब चेक कर लेते हैं एक तार की चाशनी बनी कि नहीं। तो ये देखिए, एक तार के रूप में दिखने लग गया है। तो इसका मतलब हमारी चाशनी बिल्कुल पक कर तैयार हो गई है और अब गैस को कर देना है बंद। और ये जो गरम गरम चाशनी है इसे हम बेसन और सूजी में डाल देंगे और इसको मिलाएँगे अच्छी तरीके से। गैस को बिल्कुल नहीं चलाना है, बंद करके और फिर इसे चलाना है, अच्छी तरीके से मिलाना है। अब धीरे धीरे करके ये गाढ़ी होती जाएगी। लगातार चलाते रहेंगे जिससे ये अच्छी तरीके से मिल जाएगा और फिर ये धीरे धीरे करके गाढ़ा हो जाएगा क्योंकि गैस हमने चला नहीं रखा है। और फिर भी अगर आपको लग रहा है कि आपका बैटर थोड़ा पतला है तो इसे थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर गैस पे चढ़ा दीजिए, धीरे धीरे गाढ़ा हो जाएगा। और इसमें मैंने आधे पिंच इसमें रेड फ़ूड कलर डाला है जिससे कि इसमें अच्छा कलर आ अब धीरे धीरे करके हमारा बैटर है जो गाढ़ा हो जाएगा। अब ये गाढ़ा होता है इससे के साथ हम एक बर्तन में घी लगा के रख लेते हैं। तो आप प्लेट ले लीजिए या फिर थाली ले, ले लीजिए तो उसमें घी लगा कर रख दीजिए ताकि ये चिपके नहीं और फिर इसे ठंडा होने के बाद इस प्लेट में निकाल लेंगे। इसे मैंने करीबन पंद्रह बीस मिनट के लिए रखा था तो ये देखिए इस फॉर्म में आ गया है। तो इस ये आराम से बर्फ़ी के रूप में जम जाएगा तो इसे मैं अब प्लेट में निकाल लूँगी। बर्तन में आप निकाल रहे हैं। ज़्यादा अच्छा होगा कि आप किनारे वाले बर्तन में जो थाली होती है ना उस टाइप में निकालें। मैंने प्लेट में निकाला है तो ये थोड़ा ऊपर तक आ गया है देखिए। अब इसे निकाल कर इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे तो आपके पास जो डालना चाहें वो डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें कुछ काजू के टुकड़े करके वो डाले हैं। तो आप जो चाहें इसमें पिस्ता, बादाम जो भी डालना चाहें वो डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें कुछ काजू डाले हैं और इसे अब पाँच छः घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यह हमारा बिल्कुल अच्छी तरीके से जम जाएगा। पाँच छः घंटे पर्याप्त है या फिर पूरी रात आप रख सकते हैं इसको। तो मैंने इसे करीबन चार पाँच घंटे ही रखा है। तो ये देखिए चार पाँच घंटे बाद ये इतना जम गया है बिल्कुल अच्छे तरीके से। और अब इसे चक्कू की सहायता से काट लेंगे। तो चक्कू की सहायता से आप जैसा चाहें, जिस शेप में काटना चाहें वैसा काट सकते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छी तरीके से कट रहा है। चार पाँच घंटे में ये बहुत अच्छी तरीके से जम जाता है और इसे किसी भी शेप में आप जैसा काटना चाहें वैसा काट सकते हैं। और ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होती और बिना मिलावट की बर्फ़ी है, बेहद टेस्टी भी होती है और स्वास्थ्य के लिए भी अच्छी होती है।
तो ये हेल्दी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। इसे आप त्योहारों पर बनाइए और अभी तीज और राखी आ रही है, इस पर बनाइए। ये हेल्दी मिठाई है, इसमें कोई मिलावट नहीं है और घर की बनी हुई है, देसी घी में बनी हुई है। तो इसमें बेहद अच्छा टेस्ट भी है और इसे त्योहारों पे अच्छे से बनाकर अपने रिश्तेदारों में बांटिए, खुद खाइए।
तो ये लीजिए, हमारी मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अगर इसमें आपको ज़रा सा भी कुछ अच्छा लगा हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना फीडबैक देते रहिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा। और अगर आपको व्लॉग देखना पसंद है तो मेरा Nirmala Rao व्लॉग्स के नाम से चैनल है, उस पर जाके मेरे व्लॉग्स भी देख सकते हैं। ये लीजिए हमारी बेसन और सूजी की बर्फ़ी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है और खाने में तो ये बेहद टेस्टी है ही। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।